मेरा नाम डॉक्टर महम्मद खावर नजीर है और मैं डर्माटोलोजिस्ट हूँ बेसिक मेरी स्पेशलेटी है मैंने M.V.P.S. निश्टर मेडिकल कॉलेज से किया और फिर मेरा इंट्रेस्ट स्किन में था डर्माटोलोजी में था और मैंने M.E.O. ऑस्पिटल से एक साल की ट्रेणिंग गी उसके बाद मैं स्पेशलाइजेशन की गरद से अमेरिका चला गया Boston University से मैंने M.S. Dramatology किया और वहां पर मैंने Skin, Hair and Nail की जो डिजिजिस है उसको पड़ा ट्रेणिंग ली और कॉस्मेटिक एंड लेजर ट्रीटमेट्मेट्स को भी सीखा मेरा क्लिनिक है Boston Aesthetics के नाम से चुकि मैंने ट्रेणिंग Boston अमेरिका से ली और Boston University मेरा इदारा था तो मैंने उसी नाम से क्लिनिक बनाया Boston Aesthetics गुलबग लाहौर में हाली रोड पे Boston Aesthetics में हम Skin, Hair and Nail के हवाले से Services उफर कर रहे हैं जितनी भी बिमारी हैं उनका इलाज उफर करते हैं इसके लावा Cosmetic Laser Treatments भी हम उफर करते हैं और Anti-Aging Treatment भी उफर करते हैं Cosmetic Laser and Anti-Aging Treatments में बेशमार Treatments हैं जैसे के Pigment के हवाले से हम Treatment करते हैं जूरियों के हवाले से Treatment करते हैं Skin Tightening के हवाले से Treatment करते हैं और इसके इलावा स्किन ग्लो के हवाले से भी हम ट्रीटमेंट आफर करते हैं के इलावा स्किन की जो सरजरी हैं वो भी हम आफर करते हैं स्किन के मोल रिमॉवल, वाट रिमॉवल, स्किन टैग रिमॉवल, कॉमनली हम ये आफर करते हैं हेर के हवाले से हम जो सर्जری है हेर ट्रांस्प्रांट सर्ज olduğговर करते हैं फोत जो के स्ट्रिप एड एफ यूई मॉडरन मेथेड जिसमें एक एक बाल निकाला जाता है हम वो भी सर्वशिज आफ़र करते हैं यह वाले सेंटि एजिंग ट्रीटमेंट्स के हवाले से हम बेशमा ट्रीटमेंट्स आफर करते हैं, फ्रैक्शनल रेडियो फ्रिकेंसी और स्किन टाइटनिंग के हवाले से हाइफ यू अल्थराभी हम आफर करते हैं हम रूटीन में आजकल देखते हैं कि खवादीन में चेहरे पे बालों का मसला बहुत ज़्यदा आ रहा है चेहरे में बालों की मिकदार का ज़्यदा हो जाना तदात का ज़्यदा हो जाना बेशमार फैक्टर्स होते हैं तो हम जो underlying factors हैं, hormones हैं उनको भी evaluate कराते हैं, endocrinologist की opinion लेते हैं और फिर laser के जिरिए उनको remove करने की कोशिश करते हैं laser hair removal जो है वो permanent hair removal नहीं है face के हवाले से especially लेकिन it is called long term reduction यानि आपको 70-80% बाल 6-8 session में कम हो जाते हैं आपके whitening cream या fairness cream आम तो पर हमारी बच्चे या बच्चे बहुत commonly use करते हैं दो reason है, एक तो बहुत सस्ती मिल जाती है, easily हर दुकान से मिल जाती है और फिर किसी ना किसी को कोई सहली recommend कर रही होती है, कोई खालना recommend कर रही होती है, कोई दोस recommend कर रही होती है कि उसकी skin बड़ी अच्छी होगी उससे फिर mixture cream है, 3-4 cream मिक्स करके लोग use करते हैं, जिसमें steroid, mercury, arsenic होता है तो ये जहीं में रखिएगा कि ये क्रीम में वक्ती तोर पे आपकी skin को शायद थोड़ा सा फेर कर दें लेकर in the long run, कुछ महीनों या सालों के बाद आपकी skin पे एक permanent damage आ जाता है skin पतली हो जाती है, skin पे बालों की growth, females में specially specially जाती है skin पे ऐसे दाने निकलते हैं, जिनका अच्छा इलाज नहीं होता और skin heat से, सूरज की रोशनी से बहुत sensitive हो जाती है तो whitening creams का use जो है, अच्छा है लेकिन अगर आप doctor से मश्वरा करें doctor आपको ऐसी creams देंगे, जिनमें ये चीज़ें नहीं है जो slowly आपकी skin को help करेंगी और आपकी skin के लिए safe होंगी मेरे क्लिनिक में अफशा laser therapist के तोर पे काम करती हैं और वो aesthetic specialist भी हैं और वो hydrafacial और दूसरे skin के जो procedure हैं वो मेरी under supervision करती हैं अगर आप लोगों को हमारी किसी भी services के हवाले से apartment चाहिए हो तो आप मरहम की website www.marm.pk पे जाके हमारी apartment book कर सकते हैं